लेकिन हमरे एक ठोसा वाल है काउन से भगवान पर विश्वास करें? पहले ही ये बताईए भगवान जी कि आपको किस नाम से बुलाओं? दूई भगवान है एक जौन हम सब का बनाया और एक जेका तोम लोग बनाया तो सबसे पहले तो भगवान ये बताएं आप हमारे भगवान को हाथ लगाएंगे और हम चुपचाब बैठे रहेंगे बेटा हमें अपने भगवान की रक्षा करना आता है तुम करेगा रच्छा भगवान का तुम सब आपके लिए अपने अपने धर्म को बचाने में लगे हैं आपको बचाने में लगे हैं उपर से ही उस धर्म में सब का रेजिस्ट्रेशन करवा कर रीचे भेजिए अरे भगवान जी आज आपसे कुछ सवाल पूछने आया हूँ पर इससे पहले कि मैं आपसे कुछ सवाल पूछूँ पहले ये बताईए भगवान जी कि आपको किस नाम से बुलाओं क्योंकि यहां तो सब ने आपके अपने अलग-अलग नाम रख रखे हैं मैं चाहता हूँ जो आपका असली नाम हो उशिवा हो अल्ला हो जीजस हो गुनानक हो या बुद्धा आप मुझे बताएं ताकि मैं आपको उसी नाम से बुलाओं ताकि आप मेरी बात पुरे ध्यान से सुनें क्या नाम है आपका भगवान पर प्रॉब्लम तो यही है कि आप बोलते नहीं पर हां सब ये कहते हैं कि आप सुनते सब की हो तो चलिए फिर मैं बोलता हूँ और आप सुनते रहिए तो सबसे पहले तो भगवान ये बताएं कि इतने सारे रूप लेकर इतनी confusion create करने की क्या ज तो भगवान इतने रूप बनाए क्यों या इतने रूप किस ने बनाए आपके और अगर जैसी शद्धा वैसा रूप वाला मामला है आपका तो जितने मर्जी रूप बना लेते कोई फर्क ना पड़ता पर फिर ये अलग-अलग धर्म की categories क्यों और उसके ऊपर हर धर्म की बिलकुल अलग SOPs क्यों? क्यों इतना confusion भगवान? कहीं ऐसा तो नहीं भगवान कि ये सारा confusion इस दुनिया ने बनाया है और आप बस enjoy कर रहे हैं अलग-अलग तरीके से अपनी पूजा और सेवा करवा कर आज सब अपने different-different religions की different-different SOPs के लिए fight कर रहे हैं सब आपके लिए अपने-अपने धर्म को बचाने में लगे हैं आपको बचाने में लगे हैं लड़ रहे हैं मर रहे हैं नफरत पहला रहे हैं अरे भगवान जी एक बार बता कर खत्म कर दो ना ये जंजट कि कौन सा धर्म सबसे अच्छा है और अगर कोई ऐसा धर्म है जो इन सब धर्म से उपर है, इन सब रिलीजन से उपर है, तो भगवान जी एक काम करिए, उपर से ही उस धर में सब का रेजिस्ट्रेशन करवा कर रीचे भेजिए, भगवान जी आद सब को आपका एक नया घर बनाना है, फिर वो मंदिर हो, मजडिद हो, गुर्द्वारा हो या चर्ज, सब आपके लिए एक नया घर बनाने में लगे है, इसके अलावा हर एक घर में भी आपकी एक जगह है, पर भगवान जी ये बताईए, अगर आपसे सच में मिलना हो, तो कहां मिलेंगे आप, उस घर के मंदिर में, उस बड़े मंदिर में, या फिर अपने मन के मंदिर में, बता पर बताओ ना सबसे फेवरेट क्या है आपका वही बना कर लाओंगा और अगर आप सिर्फ श्रद्धा और प्रेम के भूके हैं तो बताओ वैसे ही आता हूं दर पे आपके आप सब की इच्छा पूरी करते हैं और इसके बदले में हर धर्म के लोग आपको कुछ ना कुछ भ भगवान तेरा ही दिया हुआ सब कुछ है और अगर उसी में से सब तुझे थोड़ा सा भेट कर देते हैं तो तो उनकी इच्छाएं पूरी कर देता है तो शायद भगवान आपकी इच्छाएं इनसानों से बहुत कम हैं किसी का धर्म सबसे पुराना है किसी का धर्म उनके जैसा बना लेना ही भगवान की पूजा है भगवान बस एक बार बोल दो इन सब को कि आप क्या चाहते हैं बस एक बार कह दो कि ना बली चाहिए ना कुर्बानी निर्दोशों की कुछ कुर्बान करना ही है तो मन में जो भुरे विचार हैं उनको मिटा दो एक बार कहदो भगवान, बड़े मंदिर, गुर्द्वारों, मश्रिदों और चर्च में नहीं बसते आप, जहां सच्चाई हो, शद्दा हो, प्रेम हो, प्योर्टी हो, वही आपका पक्का घर है रुपए, पैसे, सोना, चांदी, उपहार, चादरे, भेटे नहीं चाहिए आपको, चाहिए तो बस इनसानों में इनसानियत बस एक बार कहदो भगवान, दुनिया से, कितने भी बड़े स्पीकर लगा लो, पर उनकी आवाज आप तक तब ही पहुँचेगी, जब वो आवाज स्पीकर से नहीं निकलेगी, बलकि सच्चे मन से निकलेगी बस एक बार कहदो भगवान, कि सबसे अच्छी creation थी आपकी ये इनसान, कहदो इनसे, छोड़ दें आपको बचाना, और आपके लिए अपने धर्म को बचाना, कुछ बचाना ही है, तो इस उजड़ती धर्ती को बचा लें, कुछ बचाना ही है, तो इनसानियत को बचा लें इनसानों में, कहदो भगवान इनसे, कि छोड़ दें, अलग-अलग धर्म का बनना, एक अच्छा इनसान बनकर अपने भगवान को पा लें, वही काफी है, सो दोस्तों कभी किसी भगवान ने हमें आकर, बंदिशों में नहीं बाधाय, जहां भी आप देखेंगे, सिरफ ए की मेसेज मिलता है, आपस में प्रेम करें, अच्छे इनसान बने, जरूरी तो नहीं, कि हर रोज धर्म का पाठ करकर ही, हम भगवान को पा सकते हैं, ट्रस्ट मी, एक अच्छा इनसान बनकर भी, हम भगवान को पा सकते हैं, सो दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आया, त प्लीज शेर करें, और अगर आप चाहते हैं कुछ और ऐसे टॉपिक्स, मैं आपके लिए लेकर आऊं, तो प्लीज कमेंट्स जरूर करें, शेर करें, कि किन टॉपिक्स पर आप वीडियो चाहते हैं, तेंक यू सो मज़ फ्रेंग, सी यू नेक्स टाइम.